नमस्कार दोस्तों स्वगत आप सभी का हमारी यूटूब चन अब्जेक्टिव संटर पर इस वीडियो में हम लोग नेवी ट्रेट्समैन मेट भरती परिच्छा के प्रैक्टिक सेट साल्व करेंगे तो इसमें सिर्फ और सिर्फ हमारा जीके का ही कोश्चन रहेगा बाकि और अब हम ऐसे टुकोडे में पढ़ लेंगे कि मैथ अलग पढ़ लेंगे जे के अलग हाई ये और इसके बाद इंगलीज अलग पढ़ लेंगे जो भी अलग-अलग इसका जो लिंक है पूरा पले लिष्ट का उसको हमने डिस्कुर्शन बाग समद में दिया है तो आप हमारा दूसरा है टेश्ट स्रीज तो उसी को हम लोग इस्टार्ट करने वाले हैं तो यहां पर हम लोग सबसे पहले जी के ही पढ़ने वाले हैं देखी यहां पर 76 नंबर का कोश्चन है कि राजनीतिक स्वतंतरता का अर्थ क्या होता है तो देखी जो राजनीतिक स्वतंतरता का अर का अधिकार दिया जाता है दूसरा है कि UEN Charter में कितने सिध्धान्त है तो जो UEN Charter है उसमें साथ सिध्धान्त है तो यहाँ पर इसका सी आंसर करेक्ट हो जाएगा 78 नंबर का कोशन है कि मार्क्सवादी भौतिकवाद किसके विचार से आया है तो जो मार्क्सवादी भौतिकवाद का जो बिचार आया था यह है डार्विन के द्वारा आया था तो 78 के यहाँ पर सी आंसर करेक्ट हो जाएगा अब चलते हैं अगले कोशन पर भारती संभिधान का अनुच्छद यानि कि जो अर्टिकल होता है फर्ष्ट भारत को क्या घोसित करता है तो जो अनुच्छद फर्ष्ट है भारत को क्या घोसित करता है तो आपको भी पता होगा कि भारत राजियों का एक संभ होगा तो यहाँ पर आपसर नंबर यहाँ पर दिख रहा है जिसके अनुसार भारत राजियों के एक संग होगा इसमें यह भी कहा गया है कि भारतिय भूच्षेत्र में सभी राजियों के भूच्षेत्र संगसासित राजियों के भूच्षेत्र और अन्य भूच्षेत्र जो भारत में हैं सामिल होंगे 80 नंबर का कोश्चन है कि सरवाधिक अस्थाई पारिष्थिति की तंत्र निम्ने में से कौन सा है तो देखे जो सबसे अस्थाई की यहां पर बात करे रहा है तो अस्थाई की बात यहां करेगा तो महास्थागर यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा आप सान नंबर सी तो असी का यहां पर सी अंसर कर्क्ट हो जाएगा अब है 21 की नंबर का कोश्यन कि मुख्य बैंकों जो चौदे थें उनका राष्टी करण कभ वुए था उनका जो हुआ था उनका जो हुआ था वह 1969 में हुआ था तो 17 जुलाई को हुआ था यह सत्रह जुलाई 1969 में हुए था तो 14 मुख्य बैंकों का राश्टिक कराण यहां पर हमारा भी अंसर करेक्ट हो गया इसका बद 82 नंबर का कोशन है कि फलों को पकाने वाला हर्मोन कौंसर होता है देखिए एथलीन ऐसा एक मात्र हर्मोन है जो गैस रूप में पाए जाता है और मालित किया था यह मादा पुस्पों की संखे में व्रिद्धि करता है यह पत्तियों पुस्पों वा फलों के विलगन को प्रेरिद करता है जो एथलीन होता है तिरासी नंबर का कोश्चन है माइक्रोवेव ओवन में जिस माइक्रोवेव ट्यूब का उप्योग होता है वा क उपनिसाद सब्द का सब्दिक रूप से यह अर्थ होता है ज्यान प्रग्यता पास बैठना सरस्वर पाथ तो देखी जो उपनिसाद सब्द का सब्दिक अर्थ होता है वह होता है पास बैठना तो यानि कि उपनिसाद का सब्दिक अर्थ है पास बैठना या समीप बैठना अर्थात ब्रह्मा जो ब्रह्म है विद्या को प्राप्त करने के लिए गुरू के समीप बैठना पचासी नमबर के कोश्चन है जिस मनीसी पंडित ने दच्छिड भारत का आरी करण किया वी कौन थे तो जो पंडित दचिद भार्त कर आरीं करन किए थे, तो आरीं करन करने का काम की हैं आगस्त रिसी ने, तो आगस्त थे यह, तो यहां प्रिसकृसियांसर करेक्ट है जाएगा अगस्त वैदिकारियों की ही भात या गियी आगनी की प्रथा का पालन किन के द्वारा भी किया गया रोमवासी यूनानी लोग इरानी लोग उपरोग तो सभी तो यह सभी के द्वारा किया गया था यानि कि रोमवासी यूनानी लोग इरानी लोग यहां पर इसका डियांसर करेक्ट ह में बाती संगीत का उदगम किसमें से खोजा जा सकता है रिगवेद सामवेद यजुरुवेद अतरविवेद सामवेद में संगीत का पूर है यहां पर जिक्र होता है तो सतासी कर यहां पर भी आंसर करेक्ट हो जाएगा शामवेद में जो सामकार्थ होता है वह गान होता है और इसकी रिचाओं का गान करने वाले ब्रामनों को उदगाता कहते हैं who 88 नमबर का कोश्चन है प्राचीन भारत में प्राचीनतम बहुद इश्विध्याले का नाम क्या है तो देखिए जो प्राचीन की की के विश्विध्याले के नाम हे बाध दे रहा है तैस्पिध्याले जोगी बहुत Going प्रतिवी पर सबसे अधिक तप्त गर्मास्थान कौन सा है तो प्रतिवी पर सबसे अधिक जो तप्त गर्मास्थान है वह अजीजिया लीविया तो यहां पर इसका दियांसर करेक्ट हो जाएगा नबे नमबर कोशन है भारत का संपूर्ण छेतर कितना है देखिए जो भारत का संपूर्ण छेतर है 32,87,590 वर किलोमीटर है तो यहां पर इसका दियांसर करेक्ट हो जाएगा और आकार की दिरिष्टी से भारत विसको साथ सबसे बड़ा देश है और उत्तर भारत से दच्छिड में जो है यानि की जो भारत है उत्तर से दच्छिड में जो है यह 32,14 किलोमीटर है और पूरव से पस्ची में अगर इसकी लंबाई देखी जाए तो यह 29,32 किलोमीटर प्रक फैला हुआ है और भारती सीमा जो रेखा है 15,200 किलोमीटर लंबा है और अगर 30 ही रेखा की बात करें तोर्या सबसे लंबी परवत एंड़ी परवत तो नेच परवत जो है संसार की सबसें परवत रिंख्ला है और जिसकी लंबाई लगबग यह साथ हजार किलो मीटर है तो साथ हजार किलो मीटर के आसपस यह है बानवे नमबर कोशन है निमनलखित देशों में से किस देश में कोई भी खनीज निच्छेप नहीं है स्विटिजर लेंड आश्ट्रिया नार्वे स्रिलंका तो जिस देश में कोई भी खनीज निच्छेप नहीं है वह स्विटिजर लेंड है स्विटिजर लेंड ऐसा देश है जहां खनीज संसाधन नहीं पाए जाते हैं इसका दोती है इसा जंगल परवत और जहीलों से अच्छा दित है खनीज संसाधनों की कमी होने के कारण जो स्विटिजर लेंड है इनका आयात करता है अब हमारा 93 नंबर का कोश्चन की जल का स्थानांत्रन है अब सुघटित संसुघटित यह और भी दोनों इनमें से कोई नहीं तो जो जल का स्थानांत्रन होता है अब सुघटित और संसुघटित दोनों होता है तो यहाँ पर इसका सी आंसर करेक्ट हो जाएगा जीन युगमों में नहीं पाय जाते हैं तो देखे जो जीन युगमों में रहते हैं उसमें युगमकों में नहीं पाय जाते हैं रख्त समोहो की खोज किसके द्वारा किया गया था तो रख्त समोह कर लेंड इस्टिनर के द्वारा खोजा गया था तो यहाँ पर यह जो तुल्ले होता है यह सुन्ने आएगा आपका जोंकि एक डोरी द्वारा साधरन लोलक पर किया गया कार एक दोलन गती के दोरान सुन्ने होता है डोरी में तनाव पूरते डोरी के समना अंतर घटा को समाप्त कर देता है यह इस्थिति डोरी को पुने बाटट केनलि était कोई पिंड था पदार्थ या कुछ भी है तो इससे पर अगर जीका करेगा इस ठोडर में डिख्या ये जब मतलब यह संतुलित हो जाते हैं जब संतुलित हो जाएंगे तो यह क्या करेंगे इनमें नियुक्तम बल कान से हो जाए एक तो यह जो लग रहा है और इसकी एक आपोजिट्त में जो बल लग रहा है यही दो बल कम कि यहां पर कम से कम दो बलों की जरूरत पड़ती है या बलों की नुद्धम संक्याद दो होती है अंठानवी नमबर कोशन है कि सम्मिधान के किस अनुच्छेद के अंतरगत भारत के राश्टपति को अध्यादेश जारी करने की सक्ति प्रदत्त है तो यह जो अनुच्छेद होता है वो है अनुच्छेद 123 तो 130 के अंतरगत क्या है कि सम्मिधान के 130 अनुच्छेद के अंतरगत भारत के राश्टपति को अध्यादेश जारी करने की सक्ति प्राप्त है और जो अनुच्छे 360 है यह वित्ति आपात के बारे में बताता है जो अनुच्छे 356 है यह राज्यों में समवैधाने की तंत्रिके विफल हो जाने की दस्ना में बताता है और जो अनुच्छे 200 है यह विधायकों पर अनुमति से संबंदित है इन्यानवी नमबर कोश्चन है नमलिक्षित में से कौन सी सरवधिक गहरी महासागरी गर्थ है तो जो सबसे ज़्यादा गहरा महासागरी गर्थ होता है वह मेरियाना गर्थ है सबसे गहरा गर्थ मेरियाना गर्थ अब इसका बद हंड़र्ट नमबर का कोश्चन है कि मेरे हाल ही में फलिस्तिन के नय प्रदानमंतरी कौन नामईत किये गए हैं तो यह आपका है मुहम्मद सत्य यह हैं तो यहां पर इसका भी आंसर करेक्ट हो जाएगा तो अगर यह दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें अगर आप आपना अगला और पिछला सारा का सारा वीडियो देख सकते हैं और यह वीडियो आपको ज्यादा से ज्यादा से शेर करनें अपने दोस्तों के साथ ताकि हम और भी नेमी ट्रेट समयन के कोस्चन लाते रहें आप लोगों के लिए मिलेंगे नेस्ट वीडियो में थैंक झाल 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 झाल